जनपद मिर्जापूर में सभी की निगाएं इस बार पर टिकी हैं कि गंगा नदी का जलिस्तर कहां तक पहुंचा तितिनी तेजी से बढ़ रहा है तो आपको बताना चाहेंगे कि जनपद मिर्जापूर में इस वक्त जो गंगा का जलिस्तर है वो 75 मीटर के आस पास दो मीटर लगबग पीछे है आप जनपद मिर्जापूर का नंबर वन हिंदी नूज पोर्टल मिर्जापूर नूज डाट काम देख रहे हैं और हर खबर जनपद की सबसे पहले सही और सथीक जानने के लिए मिर्जापूर नूज डाट काम यूटूब पर सब्सक्राइब कर सकते हैं या प्ले स्टोर से जाकर मिर्जापूर नूज डाट काम आप लोड भी कर सकते हैं फिलाल जनपद मिर्जापूर का अब तक का हाइस्ट रिकार्ड जो गंगा का जलिस्तर रहा है जो बार्थ का जो दाइरा रहा है वो 80.34 मीटर रहा है और सबसे बड़ी बात है कि 2023 में 73.66 मीटर तक कंगा का जलिस्तर पहुँच चुका था वार्निंग लेविल जो बताया जाता है वो 76.772 मीटर है लेकिन जो 1978 का जो बार्थ आया था वो 80.34 मीटर का था जो अब तक का सरवाधित बड़ा भीशर बार्थ के रूप में दर्ज किया गया था लेकिन आज दिनांक 8 अगस्त 2024 की अगर बात करें तो खतरे के निसान से मात्र 2 मीटर पीछे गंगा नदी बह रही है बर्तमान समय में जो गंगा नदी के जलिस्तर के बढ़ने का जो दर है वो 4 सेंटीमिर्टर प्रती घंडे की रफतार से बढ़त दर्ज की जा रही है बताय जाता है कि अभी तक जनपत मिर्जापुन में गंगा के जलिस्तर के बढ़ने से या बाढ़ के विकराल रूप लेने से भी जन हानी की संभावना नहीं रहती है चुकि हर वर्स बाढ़ आता है और गंगा के तड़ पर रहने वाले लोगों को भी पता होता है कि बाढ़ कहां तक आएगा कुछ जगहों पर खेती के नुकसान होने की बात कही जाती है लेकिन कुछ ऐसे इलाके अभी भी बताये जाते हैं जो रास्ता पूरी तरीके से बंद भी हो जाता है खास्त होपे सास्तरी सेतू के काफी नजदीक गंगा नजी पहुंच जाती है कुछ लोग बढ़ते जल इस्तर को देखने के लिए गंगा के तटो पर पहुंचते हैं और कुछ लोग गंगा की आरती करते हैं गंगा मा के बढ़ते रूप को भी देखके अपने आपको धने महसूस करते हैं वहीं ग्रामीर छेत्रों में या गंगा के तड़ पर तमाम लोग जो रह रहे होते हैं, उनके सामने एक विसम परस्थिती भी उत्पन होती है, कहीं कहीं विशैले जीव जन्तु भी घरों में घुश जाते हैं, फिलहाल ये भटवली काप छेत्र देख रहे हैं, जो भटवली पुल बना हुआ है, और ये भी गंगा की जलिस्तर में देखने के बाद, ये भी एक अदभूत नजारा प्रतीत होता है, जन्तु पर मिर्जापुर का हर खबर जानने के लिए आप 94, 83, 82, 13, 10 पर वार्टसप भी कर सकते हैं, अगर आपके पास ऐसी कोई खबर है, बाहर से स सूचना आता है, तो आप 94, 82, 13, 10 पर वार्टसप कर सकते हैं,